नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, साल 2020 का आखिरी Chandra Grahan 30 November 2020 को लग रहा है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ग्रहण काल का समय क्या रहेगा, सूतक काल का समय क्या रहेगा और ये ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा और ग्रहण में क्या करें क्या ना करें। साथ में ग्रहण में ये भी जानेंगे कि किन वस्तुओं का दान आप कर सकते हैं, उन किन पांच वस्तुओं का दान करेंगे जिनसे आप करने से आप धन से मालामाल हो जाएंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। 30 November 2020 को साल का आखिरी Chandra Grahan लग रहा है। इस ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा, लेकिन ये चूंकि दिन में लग रहा है इसलिए किसी भी ग्रहण के 9 घंटे पहले ही ग्रहण का मान्य हो जाता है। तो हम आपको समय भी बताएंगे आगे इस वीडियो में, क्योंकि यह एक उपछाया Chandra Grahan होगा। यह Chandra Grahan भारत, अमेरिका, प्रशांत महासागर, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलेगा। इसके बाद अगला Chandra Grahan आपको 26 मई 2021 को लगेगा, लेकिन हम बात कर रहे हैं 30 November 2020 के Chandra Grahan के बारे में। तो दोस्तों साल 2020 का आखिरी Chandra Grahan 30 November 2020 को दिन सोमवार को लग रहा है। ग्रहण का समय काल होगा दोपहर एक बजकर छः मिनट से लेकर पाँच बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। ग्रहण काल की कुल अवधि होगी 4 घंटे 21 मिनट की। ग्रहण काल का सूतक काल लगने से पहले खाने पीने की चीज़ों में तुलसी के दल डालकर रख देना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से खाने पीने की चीज़ें दूषित नहीं होती। वहीं ग्रहण काल के समय गर्भवती महिलाओं को अपना विशेष ध्यान रखना चाहिए। खाना नहीं खाना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए और अगर विशेष ज़रूरत हो तो लिक्विड का इस्तेमाल कर सकती हैं, गंगा जल और तुलसी दल डाल के। गर्भवती महिलाएं घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए उनको। वहीं ग्रहण के समाप्ति के बाद पानी में गंगा जल मिला के स्नान करना चाहिए। ग्रहण काल के बाद दान पुण्य का काम करना फलदायी माना जाता है और अगर आप ऐसा करते हैं तो धन में इजाफा होता है। जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं आती है। ग्रहण काल के बाद आप अन्य वस्त्र का दान कर सकते हैं और आप ग्रहण के बाद निम्न वस्तुओं का दान कर सकते हैं। इन वस्तुओं को दान करने से आप अपने जीवन में धन से मालामाल हो सकते हैं। इन वस्तुओं का दान करने से जीवन में कभी भी धन की समस्या आपके घर पे नहीं आएगी। चांदी चांदी का दान करने से मन मजबूत और बुद्धि कुशाग्र होती है। चांदी के आप गहने, सिक्के, मूर्तियां, बर्तन आदि का भी दान दे सकते हैं। इससे धन धान्य में इजाफा होता है। धन धान्य की कभी भी कमी नहीं होती है और धन से आप मालामाल यानी धन हमेशा आपके पास बना रहता है। साथ ही आप ग्रहण काल के दौरान चावल से हवन करेंगे तो घर से दरिद्रता का नाश हो जाता है। इससे अगर चावल का हवन करते हैं तो आपको कई गुना धन का लाभ होता है। एक साल के अंदर ही आप देखेंगे कि आपके घर में धन की बौछार हो जाएगी। घर में जल्दी मांगलिक कार्यक्रम होने लगते हैं। अगर किसी का विवाह नहीं हुआ तो उसके विवाह के जल्दी योग और रिश्ते आने लगते हैं। अन्न अन्न देने से माता लक्ष्मी और भगवान नारायण का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कहते अन्न का दान करने से ग्रहण काल में आपके जीवन में चली आ रही तमाम समस्याओं का निजात मिल जाता है, छुटकारा मिल जाता है। चंद्रमा का संबंध दूध और यानी कि दही से होता है। तो ये जो पांचवा रहेगा, दूध और दही, इससे आप इष्ट देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इसका दान करने से, इसका दान करने से जीवन में सभी प्रकार की समस्याएं खत्म होंगी और मन मजबूत होगा, बुद्धि मजबूत होगी। तो दोस्तों, ये था 30 नवंबर 2020 का साल का आखिरी Chandra Grahan. तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।